तो हेलो बच्चों, आज हम लोग NEET की बात करेंगे। बहुत दिनों से इस पे खामोशी थी, कारण आपको पता है, सुप्रीम कोर्ट शांत बैठा हुआ था। 6 जनवरी का जो डेट दिया हुआ था तो उसके भरोसे सब लोग थे और कहीं पे कोई सुगबुगाहट नहीं थी। काफ़ी स्टेट ने अपने स्टेट रैंकिंग को निकाल दिया है, जिससे बच्चों को काफ़ी ईजी हो गया है टू जस्ट प्रेडिक्ट, और लेकिन अभी भी क्लैरिटी काफ़ी हद तक नहीं है। अभी भी रोज़ मेरे पास बहुत सारे क्वेरीज आ रहे हैं और कई बार मुझे एक ही आंसर देना पड़ता है, कई क्वेरीज एक ही चीज़ के आते हैं। तो मैं आप लोग को बता दूं, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे काफ़ी हद तक इंफॉर्मेशन दे रखा है। You need just to scroll it down और देख सकते हो, उसमें सारे इंफॉर्मेशन दे रखा है। अभी रिसेंटली मैं आजकल मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसमें प्राइवेट MedicalCollege UP का डिमांड है, क्योंकि यूपी एक ओपन स्टेट है, यहाँ पे बाहर के भी बच्चे एडमिशन ले सकते हैं प्राइवेट कॉलेजेस में, तो उसकी भी एक डिमांड आ रही। हालांकि ये फीस उनके मेन वेबसाइट पे जो काउंसलिंग वाली वेबसाइट है यूपी की, वहाँ पे अवेलेबल है, लेकिन मैं इसकी एक सेपरेट और थोड़ा सा ग्राफिक्स के हेल्प से और अच्छा वीडियो बना दूंगा इसमें। और आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर स्टेट रैंकिंग आप लोग की आपके स्टेट में आ गई है तो थोड़ा उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स जो भी हों मुझे आप मेरे टेलीग्राम पे भेज सकते हो, व्हाट्सएप पे भेज सकते हो, और मेरा मेल आईडी भी इस यूट्यूब चैनल पे दिया हुआ है, तो वहाँ से भी आप मुझे भेज सकते हो। इस तरह से अब मैं भी थोड़ा रिलेटिवली आप लोग के लिए और ज़्यादा प्रोएक्टिव काम करूंगा अगले कुछ दिनों तक, because counselling की जो प्रोसेस होता है that is very essential, that is very important for all of us. और उस काउंसलिंग में कई गलतियों, छोटी छोटी गलतियों से लोग बहुत लॉस कर बैठते हैं, और ये एक बार नहीं हर बार होता है। मैं कितनी बार भी आपको बोल दूं और कितनी बार भी ये वैसे ही है जैसे कि आप फॉर्म भरते टाइम हम लोग अपने सारे बच्चों को बोलते हैं गलती नहीं होना चाहिए, बट दो चार बच्चे आ जाते हैं जिनका कोई ना कोई मिस्टेक्स हो जाते हैं, इवन इतना सारा बताने के बाद भी। तो यही चीज़ यहाँ भी हो सकती है, काउंसलिंग प्रोसेस में गलती नहीं होनी चाहिए। अगर आपने एक गलती कर दी तो उसका खामियाजा आपको नीचे रैंकिंग वाले कॉलेज में जाके भुगतना पड़ सकता है, और कई कई बार वर्स्ट केस में कॉलेज चूक भी सकते हैं आप लोग। तो मेरे साथ बने रहिएगा और आने वाले टाइम में मैं आप लोग को पूरा का पूरा इससे रिलेटेड न्यूज़ दूंगा और काउंसलिंग से रिलेटेड वीडियो बनाऊंगा। चैनल जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, दोस्तों को भी जरूर शेयर करिएगा, फेसबुक ग्रुप में डाल दीजिए, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दीजिए। और अभी जो सुप्रीम कोर्ट की न्यूज़ है, सुप्रीम कोर्ट ने ये कल उनके एपेक्स कोर्ट ने बोला है कि 7 जनवरी को Apex Court on Thursday यानी कल हैज आस्क्ड पिटिशनर कि आप थर्सडे तक शॉर्ट नोट फाइल करें जनवरी 7 को, यानी आज फ्राइडे तक आज फाइल करें, और उसकी रिप्लाई में आज पिटिशनर फाइल करेंगे उसके शॉर्ट नोट्स, और उसके बाद आज हियरिंग होगा। और उम्मीद ऐसा है कि आज शायद कोर्ट अपना डिसीजन दे देगा और उसके साथ ही काउंसलिंग कमेटी एमसीसी मुझे लगता है इमीडिएट नोटिफिकेशन जारी कर देगी, वो सब तैयार होकर बैठे हैं। और उसके साथ साथ नेशनल काउंसलिंग जब स्टार्ट होगी तो ऑलमोस्ट सारे स्टेट भी अपनी काउंसलिंग 2-4 दिन 5 दिन बाद एक राउंड के बाद उसके शुरू कर देंगे। तो आप सब लोग को बहुत तेजी से एक्ट करना है। और इस बीच अभी भी कुछ कॉलेजेस को की सीट बढ़ने के चांसेस हैं, जो मुझे इंटरनली पता चला है, जो एट the 11th our में भी कुछ कॉलेजेस की सीट बढ़ेंगी जिनका पहले से प्रोसेस हो चुका था, जिनके प्रोसेस में कुछ छोटे मोटे टेक्निकल एरर्स थे उनको ठीक किया जा रहा है। तो कुछ कॉलेजेस, कुछ स्टेट जहां की सीट्स पेंडिंग थी वो भी उम्मीद कर सकते हैं, मुझे लगता है उनको भी खुशखबरी मिल सकती है। So will soon I'll interact with you with the counseling process. Till then, thank you very much. Bye bye. All the best.